नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है एक और नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। साथियों, अभी हम बैठे हुए हैं एक पड़ोसी की है खेत में, जिसने लगा रखी है गोभी। और गोभी को लगाए हुए लगभग 25 दिन के आसपास हो चुके हैं। और वैरायटी की बात करें तो 15-20 इसकी वैरायटी है। और देख सकते हैं अभी लगभग आठ आठ नौ नौ पत्ती गोभी ने निकाल ली है। और खरपतवार तो वैसे बहुत ज़्यादा हो गई है, क्योंकि इस ज़मीन में पहले आलू की खेती थी और आलू के बाद हमने इसमें गोभी लगाई है। और जो मोथिया घास होता है ना, मोथिया ये वाला घास, ये बहुत ज़्यादा हो गया है। वैसे तो एक निराई गुड़ाई इसमें हो, पहले ऑलरेडी हो चुकी है, लेकिन दोबारा से फिर इसमें मोथिया घास हो चुका है। और गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ रही है, जितनी गर्मी पड़ेगी उतनी ही ये गोभी है ना हरी होती आएगी, क्योंकि गर्मी की वैरायटी है। और पहले इसमें आलू की फसल थी, आलू का अब की बार बहुत ही अच्छा भाव रहा है, दस रुपये किले किलो के नीचे तो आया ही नहीं आलू। और रामनवमी नवमी के आसपास तो आलू का जो भाव था इक्कीस रुपये प्रति किलो हांसी की सब्जी मंडी में पहुंच गया था। नवरात्रि में बहुत ही अच्छा रेट चल रहा था आलू का। तो अब की बार बहुत ही अच्छा रहा आलू का सीज़न, अच्छा मुनाफा किसानों को मिला है। और आलू की फसल को ख़त्म करके इसमें लगा दिए गोभी पंद्रह बाईस वैरायटी, और इसको पच्चीस दिन हो गए हैं लगभग लगाए हुए। एक निराई गुड़ाई भी इसकी हो चुकी है और अभी तो बस इसमें निराई गुड़ाई करते रहना है और जब भी रिक्वायरमेंट के हिसाब से इसमें पानी देते रहना है। और जो कुल इसमें बनाए गए हैं, मेड जो बनाए गए हैं, वो उत्तर से लेकर दक्षिण की दिशा में बनाए गए हैं। और पूर्व की दिशा में इसमें जो ट्रांसप्लांट किया गया है वो इस प्रकार से किया गया है। और पौधे से पौधे की दूरी देखिए लगभग लगभग चार इंच या पाँच इंच के बीच में रखी गई है। पौधे से पौधे की जो दूरी है चार से पाँच इंच रखी गई है, ताकि पौधे को ग्रोथ होने में अच्छा स्पेस मिल सके। तो इस प्रकार से लगाई गई है। अभी तो बहुत ही अच्छी खड़ी है। अभी ये लगा लो दस पंद्रह दिन में बिल्कुल ये खत्तों को ऊपर को आ जाएगी, यानी ग्रोथ अच्छी हो जाएगी। और एक निराई गुड़ाई अगले पानी पर इसकी हो जाएगी। अभी तो नहीं करेंगे, अगले पानी पर निराई गुड़ाई इसकी करेंगे। तो ये देख सकते हैं डेढ़ एकड़ में लगा रखी है। अभी तो फ़िलहाल बहुत ही अच्छी खड़ी है। पहले इसकी नर्सरी तैयार की जाती है। नर्सरी की वीडियो में मैं आपको डालूंगा, क्योंकि अभी नर्सरियां जो है गोभी की तैयार होनी शुरू हो गई है। पहले बीज को बेड बना करके तैयार करके नर्सरी तैयार की जाती है। 20 से 25 दिन में वो प्लांट तैयार होता है। 20-25 दिन बाद फिर दूसरी जगह उसको ट्रांसप्लांट किया जाता है, इस तरीके जैसे हमने ये लगाया हुआ है।
तो प्रोसेसिंग जो होती है हमारे एरिया में गोभी लगाने की वो की गई है। अभी देख सकते हैं बहुत ही स्वस्थ जो खेत है गोभी का वो खड़ा हुआ है। आगे भी जब ये प्रोडक्शन देगा, फूल आएंगे तब भी आपको दिखाएंगे। तो अभी तक ये खेती आपको कैसे लगी, अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय जवान जय किसान।